हेलो गाइस, मेरा नाम है संदीप, आप देख रहे हो Chroma tech YouTube channel. And इस वीडियो के अंदर आज हम बात करेंगे लेटेस्ट VOS 3.0 Android 10 port ROM के बारे में, जो कि Note 7 Pro के लिए यहाँ पे आ चुका है। एंड इस रोम के साथ जो एक्सपीरियंस है ना वो काफ़ी अमेजिंग है। अगर आप एक डिफरेंट सी यूआई यहाँ पे जो है ट्राई करना चाहते हो, ये रोम आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आने वाली है। फीचर्स आपको मैं बताऊंगा इस वीडियो के अंदर एंड सभी चीज़ों के बारे में इन डिटेल बात करेंगे। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना, इट्स अ रिक्वेस्ट है यार, सब्सक्राइब जरूर से कर देना एंड लाइक भी आप जरूर से कर सकते हो। सबसे पहले बात करेंगे कॉलिंग की। सो कॉलिंग आप कर सकते हो, आपको जो स्टॉक डायलर मिलता है ना वो एक आपको मिलता है VOS की ओर से, जो कि इनका खुद का है। एंड यहाँ पे आप कॉल रिकॉर्डिंग वगैरह कर सकते हो, साउंड क्वालिटी काफ़ी लाउड आपको मिलेगी। ये कुछ आपको वॉल्यूम पैनल यहाँ पे इस टाइप से देखने को मिलेगा। एंड रही बात इसके अंदर दूसरे डायलर की, वो आपको मिलता है गूगल का डायलर आपको नहीं मिलता, बट जो मैसेजिंग ऐप है ना वो आपको गूगल की ओर से भी मिल जाता है। उसके बाद में आपको यहाँ पे जो ये वाला आप देख सकते हो, ये आपको VOS की ओर से भी मिल जाएगा। रिसेंट्स की बात करें तो रिसेंट्स के अंदर आपको कुछ इस तरीके से ऑप्शन मिलेंगे, नीचे क्लोज ऑल और कुछ ऐप्स आपको मिल जाएंगे। देन सेटिंग के अंदर जाके आप free form, lock this app, app info के अंदर जा सकते हो। यहाँ पे स्प्लिट अप आप इसको कर सकते हो कुछ इस तरीके से। सो ये आपको एक ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाएगा जो कि काफ़ी अच्छे से वर्किंग है एंड सभी चीज़ें आपकी बाकी भी यहाँ पे काफ़ी अच्छे से वर्किंग है। सो दो ऐप्स को आई थिंक आप यहाँ पे साथ में साइमल्टेनियसली यूज़ कर सकते हो। अब बात करेंगे अबाउट फ़ोन की। सो अबाउट फ़ोन के अंदर आपको ले चलता हूँ। यहाँ पे VOS 3.0 आपको ऊपर देखने को मिलेगा। सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन के अंदर आपको Android 10 VOS version 3.0 and Android security patch level March 1 2021 का। उसके बाद Google Play system update April 2021 का देखने को मिलेगा। पर्फ का कर्नल मिलता है जो कि काफ़ी अच्छे से ऑप्टिमाइज्ड है एंड बैटरी बैकअप वगैरह भी काफ़ी आपको अच्छा देखने को मिलेगा। यहाँ पे ना एक आपको असिस्टेंट देखने को मिलेगा जिसको आप कुछ इस तरीके से यूज़ कर सकते हो ब्राइटनेस कम ज़्यादा करने के लिए या फिर वॉल्यूम को कम ज़्यादा, या फिर आप जो है कुछ और टॉगल्स को यहाँ पे इनेबल कर सकते हो। सो ये मेरे को काफ़ी अच्छा लगा और गेमिंग के टाइम ये काफ़ी अच्छे से आपका वर्क करता है। अब बात करेंगे डिवाइस के सर्टिफिकेशन की। जो आपका डिवाइस है ना वो आपको यहाँ पे नॉट सर्टिफाइड देखने को मिलेगा। सो इसको आपको मैन्युअली ही फिक्स करना होगा एंड जो आपका मैजिस्क है ना वो आप ट्राई कर सकते हो लेटेस्ट 23 वाला, एंड वही मैंने यहाँ पे इंस्टॉल किया है। इसके अंदर सेफ्टी नेट आपको यहाँ पे जो है टेस्टेशन फेल्ड शो करेगा। सो इसको भी मैन्युअली ही फिक्स करना होगा। उसके बाद चलते हैं DRM इन्फो के अंदर। सो कुछ ऐप ड्रॉर आपको इस टाइप से देखने को मिलता है, इसको आप कस्टमाइज कर सकते हो, ये आपको मैं आगे बताऊंगा। सबसे पहले चलते हैं यहाँ पे DRM इन्फो के अंदर। यहाँ पे वाइड वाइन L1 का सपोर्ट आपको मिल जाएगा एंड ये काफ़ी अच्छे से आपको यहाँ पे वर्किंग मिल जाता है। अब यहाँ पे बात करेंगे इस रोम के स्मूथनेस की। सबसे पहले ऐप ओपनिंग या फिर क्लोजिंग स्पीड देखोगे ना काफ़ी अच्छी है, बट जो एनिमेशन है ना उनके अंदर थोड़ा सा आपको जिटरीनेस टाइप यहाँ पे फील होगा।
लाइक मी टाइप आपको यहाँ पे थोड़ी सी फीलिंग आएगी, क्योंकि यहाँ पे जो एनिमेशन है ना इनके अंदर थोड़ा सा मेरे को लैग फील हुआ है और ये एक पोर्ट रोम है तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। वैसे नॉर्मली अगर आप यहाँ पे जो है यूज़ करोगे ना कोई इशू नहीं आने वाला, बट थोड़ा सा आपको जिटरीनेस यहाँ पे फील होगा एंड थोड़ा सा लैग भी आपको फील होगा। सो कुछ इस तरीके से आप यहाँ पे जो है यूआई देख सकते हो। कैमरा आपको इसके अंदर कोई भी स्टॉक नहीं मिलता, बट जी कैम एट पॉइंट वन हमने यहाँ पे डाल रखा है एंड इसके ऊपर ऑलमोस्ट सभी चीज़ें वर्किंग है। Videos four K thirty F P S and slow motion videos up to one by four X के ऊपर यहाँ पे वर्क करती है, तो इसको आप ट्राई कर सकते हो, कोई आपको यहाँ पे इशू नहीं आने वाला। लेफ्ट साइड में गूगल कार्ड्स का ऑप्शन है, ये काफ़ी अच्छी बात है। अब चलते हैं कुछ और चीज़ों की बात करेंगे। सो यहाँ पे जो चीज़ें हैं ना वो आपको मैं और दिखा देता हूँ फीचर्स के बारे में। सबसे पहले बात करेंगे डिस्प्ले की। तो डिस्प्ले के अंदर आपको जो चीज़ें मिलती है वो है अडेप्टिव ब्राइटनेस वर्किंग है, डार्क थीम आपका यहाँ पे काफ़ी अच्छे से वर्किंग है एंड ये आप देख सकते हो, ये काफ़ी अच्छे से आप यूज़ कर सकते हो। एंड कुछ और चीज़ों की बात करें, इसको शेड्यूल आप कर सकते हो, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑप्शन है एंड ये भी काफ़ी अच्छे से वर्किंग है। सो आप देख सकते हो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले काफ़ी अच्छे से वर्किंग है। साथ में फिंगरप्रिंट की स्पीड दिखा देता हूँ, कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे फिंगरप्रिंट स्कैनर की स्पीड देखने को मिलेगी, जो कि I think काफ़ी अच्छी है, आपको कोई ज़्यादा यहाँ पे इशू नहीं आने वाला एंड डेफिनेटली आप इसको यूज़ कर सकते हो। उसके बाद बात करेंगे यहाँ पे नेविगेशन बार की। तो अगर आप यहाँ पे थ्री बटन यूज़ करना चाहते हो तो कर सकते हो, अदरवाइज नेविगेशन जेस्चर आप इनेबल कर सकते हो, सेंसिटिविटी या फिर आप इस पिल को भी यहाँ पे हाइड कर सकते हो। एंड बैक आते हैं तो यहाँ पे आपको वॉलपेपर का सेक्शन मिल जाता है, लाइव वॉलपेपर्स वगैरह के अंदर कुछ नहीं मिलेगा। वॉलपेपर आप यहाँ से कुछ लगा सकते हो या आपको कुछ कस्टम वॉलपेपर्स यहाँ पे VOS 3.0 के मिल जाते हैं। सो आप इनको जो है यहाँ पे home screen and lock screen दोनों के ऊपर सेट कर सकते हो। होम लेआउट के अंदर आप यहाँ पे रख सकते हो ऐप ड्रॉअर के साथ होम स्क्रीन के ऊपर ऐप्स को, या फिर होम स्क्रीन ओनली, या फिर सिंपल मोड आप इनेबल कर सकते हो। देन लॉक स्क्रीन की बात करें तो यहाँ पे फेस अनलॉक का भी ऑप्शन मिलता है, बट मैंने फ़िलहाल इसको यहाँ पे ट्राई नहीं किया। सो एक बार मैं इसको सेट कर लेता हूँ, फिर आपको यहाँ पे बताता हूँ। सो अब आप देखोगे ना यहाँ पे फेस अनलॉक की स्पीड वो आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाती है और आपको मैं यहाँ पे एक बार फिर से दिखा देता हूँ। सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस तरीके की आपको यहाँ पे स्पीड देखने को मिलेगी फेस अनलॉक की, जो कि काफ़ी फास्ट है और यहाँ पे कोई दिक्कत आपको नहीं आने वाली। साउंड का पैनल कुछ इस तरीके के साथ आपको देखने को मिलता है। यहाँ से आप जो है साउंड कंट्रोल मोड इनेबल कर सकते हो, बेसिक या फिर एडवांस्ड के अंदर आपको ये कुछ और फीचर्स यहाँ पे देखने को मिलेंगे एंड रिंगटोन वगैरह आप यहाँ पे कस्टमाइज कर सकते हो। ये सभी चीज़ें आपको ऑलमोस्ट सिमिलर देखने को मिलेंगी। नोटिफिकेशन का पैनल है यहाँ पे, सिक्योरिटी के अंदर आपको ये सब चीज़ें देखने को मिल जाती है एंड बाकी ऑलमोस्ट सभी चीज़ें सेम है। अब बात करें बैटरी की, तो बैटरी आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिलेगी। मैं इसको कल रात से यूज़ कर रहा हूँ एंड हैवी भी यूज़ कर लिया, सो मेरे को कोई भी बैटरी के अंदर मेजर ड्रेन वगैरह का इशू नहीं आया। काफ़ी अच्छा बैटरी बैकअप आपको इस रोम के ऊपर मिलेगा। यहाँ से बैटरी परसेंटेज आप इनेबल कर सकते हो। जेस्चर्स की बात करें, स्वाइप टू स्क्रीनशॉट आपका वर्किंग है, आपको मैं दिखा देता हूँ। थ्री फिंगर स्क्रीनशॉट, यहाँ से आप इसको जो है क्या कर सकते हो, सेव कर सकते हो आई थिंक, या फिर स्क्रॉल कर सकते हो, सॉरी। एंड अगर कुछ और चीज़ों की बात करें, यहाँ पे इसको कस्टमाइज़ करने का भी ऑप्शन है। सो आप इसको यहाँ पे डायरेक्टली यहाँ पे जो है ना एडिट कर सकते हो, ये ऑप्शन आपको मिल जाता है। बाकी सभी चीज़ें सेम है, टैप टू वेक, स्लीव वगैरह का ऑप्शन आपको चेक करवा देता हूँ। ये आई थिंक आपका वर्क नहीं करता, सो लॉक स्क्रीन के ऊपर तो आपका वर्क नहीं करता एंड ये चीज़ आपकी डेड है। तो ये चीज़ आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है, फिलहाल ये आपका डेड है। एंड सिस्टम के अंदर आपको ये सभी चीज़ें मिल जाती है। सॉफ्टवेयर अपडेट की बात करें तो ये आपका डेड रहने वाला है, क्योंकि ये एक पोर्ट रोम है, तो पोर्ट रोम के अंदर आपको ये चीज़ें फेस करनी पड़ सकती है, लाइक अपडेटर वगैरह वर्क नहीं करता। चलो अब यहाँ पे परफॉर्मेंस की बात करेंगे। जो यहाँ पे परफॉर्मेंस है ना वो काफ़ी बैलेंस्ड आपको मिलेगी, ऐसे कोई दिक्कत आपको नहीं आने वाली। थोड़ा सा यूआई के अंदर लैग मैंने आपको बता दिया, ऐप ओपन या फिर क्लोज करते टाइम वो मैंने फेस किया था, बट जो परफॉर्मेंस है ना वो आपको एक्चुअली में काफ़ी अच्छी मिलेगी। जो स्कोर है ना पर्फ कर्नल के ऊपर वो आप देख सकते हो टू लैख ट्वेंटी फोर थाउजेंड के आसपास and G P U score forty six forty thousand के ऊपर मिलता है। एंड ये स्कोर आई थिंक काफ़ी अच्छा रहने वाला है। एंड इसके बाद अगर बात करें ना गीक बेंच फाइव की, तो वो भी आपको मैं दिखा देता हूँ कौन सा आपको कैसा स्कोर वगैरह देखने को मिलेगा। जो स्कोर है वो 508 का है सिंगल कोर के ऊपर एंड 1623 का मिलता है मल्टी कोर के ऊपर, जो कि काफ़ी अच्छा है। सो स्कोर्स के अंदर आपको कोई ऐसे इशू नहीं आने वाला। डेफिनेटली ये रोम आप ट्राई कर सकते हो, परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी है, डेली लाइफ के अंदर आप इसको यूज़ कर सकते हो। एंड गेमिंग की बात करें, गेमिंग मैंने ट्राई किया था, सो नॉर्मल सी गेमिंग आप कर सकते हो, आपको ज़्यादा ऐसे फ्रेम ड्रॉप्स नहीं फेस करने पड़ेंगे। काफ़ी अच्छी आप यहाँ पे गेमिंग वगैरह कर सकते हो, बट हार्डकोर गेमर के लिए आपको ये वाली रोम आपको नहीं मिलेगी। सो अगर आप न्यू फीचर्स वगैरह ट्राई करना चाहते हो एंड एम आई यू आई या फिर ए एस पी रोम से बोर हो चुके हो, तो इस रोम को आप डेफिनेटली कंसिडर कर सकते हो। इस वीडियो के लिए बस इतना ही। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना एंड मैं मिलता हूं आपसे एक और न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।